स्टॉक्स में आपका स्वागत है, जहां हम बात करते हैं फाइनेंस की, इन्वेस्टिंग की, साथ में बात करते हैं Trading की। अगर आपको STOCK MARKET के साथ अपडेट रहना है तो मेरे Channel को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि कोई भी फाइनेंस से लेटेस्ट रिलेटेड वीडियोस जो है वो मिस ना हो। तो चलिए आज के स्टॉक का हम लोग नाम जान लेते हैं। यहाँ पे जो हम लोग स्टॉक डिस्कस करने वाले हैं विप्रो लिमिटेड के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, स्टॉक की ब्रीफिंग देखेंगे, साथ में बाय होल्ड और सेल रिकमेंडेशन की चर्चा करेंगे। और हाँ, आपको बताना चाहूंगा फिर से मेरी वापसी हो चुकी है, अब ये Channel कंटिन्यू रहेगा। तो अगर आपको STOCK MARKET के साथ रियल में अपडेट रहना है तो इस Channel को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी दबा लें। अगर आपका कोई भी डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं डायरेक्टली हर एक कमेंट का रिप्लाई करना चाहता हूं और जिस कमेंट का रिप्लाई नहीं करता हूं उस कमेंट पे डायरेक्टली वीडियो ही बना देता हूं, तो कमेंट करना भी ना भूले। चलिए सीधे एनएसई की वेबसाइट पर आएंगे और जानेंगे आज की परफॉर्मेंस। आज की परफॉर्मेंस की बात करें तो लगभग लगभग एक परसेंट ये डाउन शेयर यहाँ पे चलता हुआ आपको देखने को मिल सकता है। बात करें वहीं पे प्रीवियस क्लोजिंग की तो पाँच सौ निन्यानवे पे था, ओपन होता है पाँच सौ अंठानवे पे, कोई खास गिरावट पे ओपन नहीं होता है और वहीं इसका हाई होता है जहां पे ये ओपन होता है। उसके बाद स्टॉक नीचे की तरफ रफ्तार यानी गिरावट की तरफ मुड़ जाता है और यहाँ पे गिरते हुए आप देख सकते हो पाँच सौ इक्यानवे के लो को टच करता है, फिर लगभग लगभग पाँच सौ तिरानवे रुपए पचास पैसे पे जाता है और पाँच सौ तिरानवे रुपए पचपन पैसे पे एग्जैक्टली ये क्लोजिंग दिखाता है। जहां तक बात करेंगे यहाँ पे मार्केट डेप्थ में तो यहाँ पे बाइंग बीड देखने को मिल सकती है, यानी कि ये हल्की सी पॉजिटिविटी दिखा रही है लेकिन क्वांटिटी काफी कम है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे वॉल्यूम की और डिलीवरी की। वॉल्यूम की हम बात करें तो यहीं पे आपको इकतालीस लाख सत्रह हजार शेयर्स की Trading हुई है, जिसमें से कि उन्नीस लाख बहत्तर हजार लगभग बीस लाख शेयर्स की डिलीवरी उठाई गई है, लगभग अड़तालीस परसेंट की डिलीवरी। डिलीवरी परसेंटेज क्या बुरा है? बुरा नहीं है, काफी अच्छा भी नहीं कर सकते, बट हाँ लगभग न्यूट्रल टू पॉजिटिव कर सकते हैं, न्यूट्रल टू पॉजिटिव, बिकॉज ये कंपनी ऐसी है कि यहाँ पे आईटी सेगमेंट में डिलीवरी परसेंटेज दमदार होनी चाहिए। तो यहाँ पे डिलीवरी में थोड़ा सा कम काम हुआ है, काम हुआ है बट उतना ज्यादा एग्रेसिवनेस से नहीं हुआ है। अब हम आते हैं न्यूज पे और न्यूज यहाँ पे देखना शुरू करते हैं। पहला जो न्यूज आ रहा है यहाँ पे काफी अच्छा आ रहा है। देखिए, भले ही ये स्टॉक के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा हो चाहे नहीं हो, लेकिन ह्यूमैनिटी के नेचर से, बाकी अदर चीजों के नेचर से काफी अच्छा है। Wipro will continue to invest in Telangana says Azim Premji. He also praised Telangana for its handling, handling of COVID crisis, saying that state has been by large contributed significantly toward managing pandemic. Wipro के जो मालिक अजीम प्रेमजी, इनसे मेरी काफी सहानुभूति और काफी मेरा मतलब इनसे एक रिस्पेक्ट है। टाटा ग्रुप के बाद अगर कोई आता है या उससे पहले भी मैं इनको रखता हूँ, ये भी देश को मतलब काफी सपोर्ट करते हैं। और इन्होंने यहाँ पे तेलंगाना, जो कि अभी आप मान के चल सकते हैं पिछड़े राज्यों में इसकी काउंटिंग होती है, यहाँ पे इन्होंने एक प्रॉमिस किया कि ये कंटिन्यू रहेंगे, इन्वेस्टेड रहेंगे इस स्टॉक, इस स्टेट में। अब अगर इस स्टेट में अगर ये इन्वेस्टेड होते हैं तो इससे क्या होगा पता है, ये स्टेट भी एक हब बनेगा, आईटी हब, जैसे कि हैदराबाद में बेंगलुरु है। और आईटी हब बने या ना बने, बट यहाँ पे इनके इन्वेस्टमेंट का जो नजरिया ये है, इस स्टेट को बहुत ही ज्यादा फ्रूटफुल होगा, साथ में विप्रो के लिए भी ये फ्रूटफुल रहने वाला है, ह्यूमैनिटी के नेचर से तो होने ही वाला है फ्रूटफुल। अब हम आते हैं अगला न्यूज पे। अगला न्यूज यहाँ पे Wipro consumer care. Wipro consumer care आपको पता ही है क्या है। विप्रो के कंज्यूमर सेगमेंट की, एफएमसीजी सेगमेंट की ये कंपनी है, आप मान के चल सकते हैं। यहाँ पे 300 करोड़ न्यू प्लांट इन हैदराबाद, ठीक है, तीन हजार तीन सौ करोड़ रुपीस के इन्होंने क्या किए हैं, नए प्लांट खोले हैं कहाँ पे, हैदराबाद। ग्रेटेस्ट डिस्ट्रिक्ट इन ग्रेटेस्ट, यहाँ पे great greatest direct and indirect employment of about 900 people, यहाँ पे एक अच्छा खासा यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट भी इन्होंने जनरेट किया है। Wipro consumer and lightning has opened a new factory in Maheshwaram here with an investment of 300 crore. 300 crore का इन्होंने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया है महेश्वरम में। Wipro consumer care commenced construction in 2018 with the acquisition of 30 acres in Maheshwaram. यहाँ पे 2018 से इनका प्रोग्राम चल रहा था और वहां से लेके अभी ये जाके कंप्लीट हुआ है। अगर आप लोग देखोगे तो प्रोडक्ट के भी यहाँ पे नाम है कुछ स्किन वाइट जीरो करके, और ये विप्रो के ही प्रोडक्ट है, विप्रो कंज्यूमर प्रोडक्ट के, विप्रो कंज्यूमर केयर के। अब हम आते हैं अगले न्यूज पे, और अगला न्यूज यहाँ पे काफी अच्छा निकल के आ रहा है, ये भी Wipro GE health care invest 100 crore in new manufacturing facility. यहाँ पे अगर आप देखोगे Wipro GE health care leading global medical technology and digital solution investor has announced to launch its new manufacturing facility in Bengaluru, India under the Indian Government Production Link Incentive. यानी पीएलआई स्कीम के थ्रू उन्होंने ये लॉन्च किया और इसका क्या बेनिफिट होता है पिछले वीडियो में, रिलायंस के वीडियो में आपको समझाया है। अगर समझना है तो फिर से आप जाके देख सकते हो। ब्रीफिंग में बता देता हूं, ब्रीफिंग ये है कि इनको इसका डायरेक्ट फायदा मिलता, मिलता, मिलेगा पीएलआई स्कीम का, या फिर जो इनका पीबीटी, जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स का प्रॉफिट है, उसके बाद जो टैक्स माइनस करते हैं वहां पे इनके एक रिजीम मिलने वाली, एक लाइक वहां पे छूट मिलने वाली है और इनका, इनका पैट जो है वो बढ़ने वाला आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो ये काफी अच्छा न्यूज भी निकल के आ रहा है। अब हम आते हैं ब्रोकर की कॉल। ब्रोकर की कॉल आप देखोगे अगर ब्रोकर कॉल बाय विप्रो, अब ये किसकी कॉल है, कौन से ब्रोकर, तो जाने माने वो broker Axis Securities, target of 675, current market price 599। ठीक है, Wipro India Limited one of the largest IT service exporter and has strong global presence. It's provide industries wide solution including next gen service like cloud computing, digital transformation, IoT, internet of things, IoT, ठीक है, मशीन लर्निंग, एडीएम, ये सारे सेगमेंट में काम कर रहे हैं और इनका पोर्टफोलियो काफी लंबा है। इस रिसर्च रिपोर्ट के आधार पर एक्सिस ने इनको 675 का यहाँ पे टारगेट सुझाया है, जो कि करंट लेवल से आप अगर आप मान के चल सकते हो तो लगभग लगभग अगर 600 का लेवल हम मान, भी माने अगर यहाँ पे तो मोर देन मोर देन 12% का रिटर्न आपको यहाँ पे मिलने वाला है। अब हम बात करते हैं अगला जो यहाँ पे निकल के आ रही है न्यूज, वो भी काफी अच्छी है। Buy Wipro with the target price of 670 MK Global. MK Global has a buy call on Wipro Limited with the target price of 670. The current market price is 595. The time period given by analyst is 1 year लगभग होता है, सबको पता है। Price can reach defined target. Wipro Limited इनको यहाँ पे इनकॉर्पोरेशन से रिलेटेड दिया हुआ, इनका मार्केट कैपिटलाइजेशन आप सबको पता होना चाहिए कितना है, तीन लाख बत्तीस हजार तीन सौ पचासी करोड़ रुपए का इनका जो है मार्केट कैपिटलाइजेशन हो गया है, ठीक है। तो ये भी एक काफी अच्छी न्यूज है। अब हम आते हैं मेन मुद्दे पे और अब देखेंगे इनका हकीकत क्या है, यहाँ पे टारगेट जो यहाँ पे हमें देखने को मिलना चाहिए। तो ये देखिए शॉर्ट लॉन्ग टर्म वाली लाइन है वो जो कट हो रही है किससे, शॉर्ट टर्म, यानी शॉर्ट टर्म वाली लाइन जो है वो नीचे की तरफ जा रही है डेली बेसिस कैंडल पे। तो डेली बेसिस पे हमें यानी कि एक छोटा सा स्विंग लेवल पे हमें एक नेगेटिव सेंटीमेंट देखने को मिल सकता है। वहीं अगर हम बात करें शॉर्ट टर्म्स में के लिए, लगभग अगर 10 मिनट की कैंडल पे देखना चाहें, 10 मिनट की कैंडल पे आप देख सकते हो ये यहाँ से ब्लू वाली जो लाइन है अब ऊपर की तरफ जो है वो रुख कर रही है। अगर 5 मिनट की कैंडल पे हम देखना चाहें तो उसमें भी हमें एक लगभग एक नेगेटिव साइन सेंटीमेंट देखने को मिला है, क्योंकि यहाँ से ब्लू वाली लाइन जो है नीचे हरे, हरे की तरफ आ रही है। तो अगर आपको ये स्टॉक आप लेवल बता दे रहा हूँ 594 के ऊपर निकले तो आपको बुलिश हो जाना है, या फिर यहाँ पर रेसिस्टेंस फेस करके थोड़ा सा भी नीचे अगर आए फाइव नाइनटी फोर रुपीज नब्बे पैसे, यानी पांच सौ पंचानवे के ऊपर 5 मिनट की कैंडल अगर क्लोजिंग देती है तो आपको ऊपर साइड का टारगेट ट्रेड लेना है। लेकिन अगर वहीं पांच सौ पंचानवे के नीचे अगर ये ट्रेड देती है और <clears throat> तो आपको एक शॉर्ट जो है सेल्स के यहाँ पर लाइक, लाइक ट्रेड लेना है, जिसका सपोर्ट जो है पांच सौ तिरानवे रुपए छब्बीस पैसे का मिलने वाला है। लगभग दो रुपए के लिए आप यहाँ पे जा सकते हो, दो रुपए यानी आधा परसेंट के ऊपर होता है इस स्टॉक में। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर देखिए, अगर हम शॉर्ट टर्म्स में देखें तो शॉर्ट टर्म्स में हमें तो नेगेटिविटी देखने को मिल रही है। वहीं अगर बात करें डेली बेसिस पे तो डेली बेसिस पे जो है यहाँ पे आपको आर एस आई भी कमजोर होता हुआ दिख रहा है 49.46 का। तो देखिए क्या ये टारगेट जो 700 का साढ़े सात सौ का जो ये सब टारगेट है, क्या ये वेस्टेज है? नहीं जी, ये वेस्टेज नहीं है। इनका टाइम होराइजन 1 ईयर का है, तो अगर आपके पास 1 ईयर का पेशेंस है तो आप पेशेंसली बाई करके होल्ड कर सकते हो, या फिर अच्छे रेटों का वेट करो और अच्छे रेट पे यहाँ पे एंट्री लो, ठीक है। अब हम आते हैं यहाँ पे फिबोनाची के लेवल्स देखेंगे फटाफट से। फिबोनाची के लेवल्स क्या, मैं इस एक DISCLAIMER आपको बता दूं, मैं इस स्टॉक में इन्वेस्टेड हूं, अच्छे तरीके से इन्वेस्टेड हूं, अच्छा खासा मेरा यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है।
फिबोनाची के लेवल्स बता दूं, फिबोनाची के लेवल्स अगर देखें तो छह सौ छह रुपये इकसठ पैसे यानी लगभग छह सौ सात रुपए का आर वन यहाँ पे निकल के आ रहा है, छह सौ नौ रुपए का are to निकल के आ रहा है, छह सौ तेरह रुपए अड़सठ पैसे या छह सौ चौदह का यहाँ पे आर थ्री निकल के आ रहा है फिबोनाची के अकॉर्डिंग। सपोर्ट की बात करें पांच सौ संतानवे रुपये छियालीस पैसे का यहाँ पे छियासी पैसे यानी लगभग पांच सौ अंठानवे का सपोर्ट है, पांच सौ पंचानवे का सपोर्ट टू है और पांच सौ नब्बे का सपोर्ट थ्री है। तो अगर आप चाहो तो इन तीनों फिबोनाची लेवल्स पे भी आप प्ले कर सकते हो, या फिर जो short term long term moving average पे बताया उस पार्ट पे भी आप प्ले कर सकते हो, जो पांच मिनट की कैंडल पे आपको दिखाएगी। पांच सौ पंचानवे के नीचे क्लोज हो आपको यहाँ पे बेझिझक बेझिझक आपको यानी कि ये जो सपोर्ट टू है इसको ये इसके नीचे क्लोज हो पांच सौ पंचानवे, देखिए अब तो यहाँ पे एग्जैक्ट लेवल भी मिल गया, यानी पांच सौ पंचानवे रुपए सोलह पैसे के नीचे अगर ये रेसिस्टेंस फेस करता है अगर यहाँ पे, तो आप एक शॉर्ट टर्म ट्रेड ले सकते हो, वो भी शॉर्ट साइड का, यानी कि आप बेच के पहले शॉर्ट साइड का ट्रेड तो आप सबको पता होगा जो इंट्राडे में प्ले करते हैं। वहीं पे अगर बात की जाए तो 598 का यहाँ पे ट्वेंटी डेज मूविंग एवरेज है और करंट प्राइस की अगर बात की जाए तो वो भी आप देख सकते हो, करंट मार्केट प्राइस जो है पांच सौ तिरानवे है। लगभग लगभग शॉर्ट टर्म जो यहाँ पे एक पेन हमें देखने को मिल, मिल सकता है क्योंकि वो ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के नीचे है, तो लगभग हो सकता है ये 578 तक यानी 50 डे मूविंग एवरेज तक ये अप्रोच दिखा सके। ठीक है, अब <coughs> कम्युनिटी फोरम की बात करेंगे। कम्युनिटी फोरम की बात करें तो 88% बाई रेटिंग है, यहाँ पर आप देख सकते हो, 5% सेल रेटिंग है और वहीं पे अगर बात करें 7% होल्ड रेटिंग, यानी लगभग आठ सात पंद्रह आठ सात पंद्रह यानी कि लगभग 95% यहाँ पे जो है वो बाई रेटिंग है और 5% सेल रेटिंग है। तो आपको पता ही है क्या डिसीजन लेना चाहिए, वाइज डिसीजन ले सकते हो आप। वहीं पे आप टारगेट देख लेते हैं विद इन वन ईयर वाले टारगेट, तो यहाँ पे साढ़े सात सौ का टारगेट आईसीआईसीआई डायरेक्ट की तरफ से आ रहा है, के आर चौकसी की तरफ से लगभग सात सौ चौरानवे या आठ सौ का टारगेट आप मान के चल सकते हो। वहीं पे अगर देखें शेयर खान का, तो शेयर खान की तरफ से आ रहा है साढ़े सात सौ का टारगेट। मोतीलाल ओसवाल की बात करें तो सात सौ बीस का टारगेट यहाँ पे निकल के आ रहा है। प्रभुदास लीलाधर की बात करें तो सात सौ सैंतीस का टारगेट और एम के ग्लोबल सर्विसेज की बात करें तो यहाँ पर निकल के आ रहा है सात सौ, यानी कि पूरा टारगेट रेंज की बात हम लोग कर ले तो सात सौ से लेकर के यहाँ पर लगभग आठ सौ तक के टारगेट भी हमें देखने को मिल रहे हैं। शॉर्ट टर्म्स में अगर बात करें तो दस परसेंट से लेकर के दस परसेंट काफी कम कर दिया मैंने, अगर मान के चले 600 पे है यहाँ पे तो 600 पे है यहाँ पे और 600 से हमें 700 पे जाना है तो लगभग आपको यहाँ पे 100 पॉइंट के मोमेंटम को कवर करना होगा, जो कि लगभग लगभग यहाँ से हो जाता है आपको साठ दूना एक सौ बीस, लगभग यहाँ पे पंद्रह परसेंट से लेकर के आपको जो प्रॉफिट होने वाला है वहीं पे होने वाला है। 800 का अगर टारगेट देखें तो 200 यहाँ पे पॉइंट हो जाता है, जो कि यहाँ पर 30% के ऊपर यानी 35% आप मान के चल सकते हो। 15 से 35% का टारगेट है इजीली वन ईयर में, कोई बड़ी बात नहीं है, कोई छोटी बात नहीं है। ठीक है, तो क्या हम मैं इस स्टॉक में इन्वेस्टेड हूँ? जी हाँ इन्वेस्टेड हूँ, तो आप अपना सोच समझ के डिसीजन लें, मैं कोई से भी रजिस्टर्ड नहीं हूँ। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर किसी नए वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर सब। अगर आप अपना ख्याल रखें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।